दोस्ता नमस्कार आप सभी का आपके अपने चैनल यूबी नियूज एश्की पर स्वागत है दोस्तो आज हम बात करने जा रहे है एक ऐसे मुद्य के बारे में जिसको पूरा करने के लिए हमारे देश में धेरो संगठन बने पड़े है और इन संगठनों से लाखों के संख्या में लोग जुड़े है वैसे तो आप सभी को वीडियो के थंब नेल देखकर इस वीडियो के टैटल का पता लगी चुका है पर ये प्यारे दोस्तों काफी नहीं है आज के वीडियो में हम बात करेंगे यदी भारत हिंदू राष्टर होता आज हम कलपना करेंगे कि यदी भारत हिंदू राष्टर होता तो कैसा होता, यहां का सभीधान कैसा होता, यहां के लोगों कि स्थीर्थी कैसे होती किस तरह की विवस्ता हमें देखने को मिलती प्यारे दोस्तों विडियो को अंत तक जरूर देखना क्योंकि आज आपके लिए इस विश्यों के बारे में जानना अतिय आवशक है आप में से बहुत से लोग इस तरह के संगटनों से जुड़े होंगे जो कलपना करते है कि भविश्यों में एक ना एक दिन भारत हिंदू राष्ट्र अवश्यों बनेगा आपने राष्ट्रिया स्वयम सिवक संग RSS के नाम से बहुत प्रसिद है हिंदू मा सभा बजरंग दल जैसे अनेकों संगटनों की सभाओं में इस बात का जिक्र करते आवश्यों सुना होगा कि भारत हिंदू राष्ट्र बनेगा और हम इस कारे को पूरा करेंगे छोटा क्या बड़ा क्या नौजवान से लेकर बजर्ग तक इन संगटनों से जुड़े सक्रिया सदस्या आपको मिलेंगे इन सभी संगटनों की एक बात जो मुझे सबसे अच्छी लगती है ये खुले मंच से कहते हैं दोस्तों कि हम देश में जातिवाद नहीं चाते अब हिंदू राष्ट का जिक्र करूँ और जातिवाद का ना करूँ ये तो बात ही नहीं बनती है न मैं आपको उन मुख्यों बिंदू की औरले चलता हूँ आप गौश से सुनिएगा क्योंकि भहुत काम की बाते बताने जा रहा हूँ यदि भारत हिंदू राष्ट रहोता तो भारत को किन नकरात्मक्ताओं का सामना करना पड़ा पोजिटिव मैं बात नहीं करूँगा नेगटिव बात करूँगा क्योंकि नेगटिव रहना ही था आपके सामने जो नेगटिव पॉइंट है वो बताऊंगा क्योंकि ये नेगटिव पॉइंट जो है हिंदू राष्ट होने पर देश में जरूर होते दोस्तो देखिए यदि भारत हिंदू राष्ट्र होता तो भारत का सविधान मनु समरेति के अनुसार चलता यदि भारत हिंदू राष्ट्र होता तो यहां जातिवाद का बोल बाला होता दोस्तों यदि भारत हिंदू राष्ट्र होता तो आपकी सब्तंतरता इतने सी होती सिमित होती यदि भारत हिंदू राष्ट्र होता तो आपको आपकी जाती के मुताबिक कार्या करना पड़ता जैसे चमार को चमरे का, लोहार को लोहे का, कुमार को मिट्टी का इत्यादी आप बाकी काम नहीं कर सकते थे यदि भारत हिंदू रश्ट्र होता तो शिक्षा मात्र भ्रामणों तक हिसे मित रहती यदि बाकी लोग अशिक्षित होते क्योंकि मनुसमरिती आपका सविधान यह कहता उसके अनुसा आर्शिक्षा का जो अधिकार है वो केवल भ्रह्मनों को ही है यदि भारत हिंदू राष्ट्र होता तो शुद्रवर्ण के लोगों को नदी कुँओं बावडी आदिसे पानी पिना वर्जित होता यदि भारत हिंदू राष्ट्र होता तो शुद्रवर्ण के लोग मंदिर में प्रवेश नहीं कर पाते यदि भारत हिंदू राष्ट्र होता तो शासन करने का अधिकार मात्र राजपुतों के पास ही होता यदि भारत हिंदू राष्ट्र होता तो महि लाओं कि स्थी थी बिल्कुल भी अच्छी नहीं होती दोस्तों उन्हें पर्दा प्रता उन्हें सती प्रता जैसी कुरीतियों का पालन करना पर्दा जदी भारत हिंदू राष्ट्र होता तो देश के अर्थविवस्ता केवल वैश्य वरनका इनका ही योगदान रहता और बा तो और भी बहुत सी बुराया होती यति भारत हिंदू राष्ट्र होता अब बहुत से लोग जो हिंदू राष्ट्र के पक्ष में हैं ये मेरे प्रति विरोध की भावना से सोच रहे होंगे मेरे बहुत से दोस्ते जो पक्ष में हैं ये सोच रहे होंगे इनके मस्तिक्ष म होता और भी बहुत सारी तरक इनके मस्तिष्ट में होते प्रंतु आज की स्थीति देखकर इनके तरकों को हम एहमियत नहीं दे सकते क्योंकि वर्तमान की बात करूँ तो आपने कुछ दिनों पहले ही में एक घटना का विडियो वाइरल हुआ था जरूर देखा होगा के दुरान घोडी से उतारा जा रहा है कहीं दलीतों के लिए अभधर जाती सोचक शब्दों का प्रयों किया जा रहा है कहीं दलीतों को मंद्रों में आने से रोका जा रहा है कहीं सारवजनिक स्थलों से पानी पिने से रोका जा रहा है क्या है यह आप इस बात से अंदाज भारत का सवीधान होता थो हम क्या पेख्षा रखते भारट अभारत में जाते हो बेधवाव्न होता क्या सब्सक्राइब खुछी से रह पाते कि अगर मनुज़्य होती नहीं दोस्तों यदि आप भारत के हिंदू राष्ट होने के पक्ष में है तो आप मुझे बताईए ऐसा क्यों कारण लिखकर बताईए मैं अपनी बात करूँ तो मैं भारत के हिंदू राष्ट होने के पक्ष में बिल्कुल भी नहीं हूँ पर मैं राम राज्यों के पक्ष में उन्चाई उपर ले जा सकता है जा हिंदू मुस्लिम से किसाई बराबर हग से रह सकते है दोस्तों अगली वीडियो पर टेल जाते के बारे में बहुत चलती आपके बीच आने वाली है आज की वीडियो यदि आपको थोड़ी से भी बिसंद आई है तो वीडियो को जरूर ला झाल